नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल udesh sir classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको डीपीटी का टीका है उसके बारे में बताएंगे। तो क्या होता है डीपीटी का टीका? तो सबसे पहले हम डीपीटी का पूरा नाम जान लेते हैं। डीपीटी क्या है? तो D for diphtheria, P for क्या है पर्टुसिस या इसी को काली खांसी कहते हैं, और टी फॉर टिटनस होता है डीपीटी। ठीक है, तो ये जो डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनस हैं, ये तीन रोग हैं और इन तीनों रोगों की सुरक्षा के लिए हम डीपीटी की वैक्सीन लगाते हैं या लगवाते हैं। ठीक है, तो जो डिप्थीरिया है, पर्टुसिस है और टिटनस है, जो डीपीटी का टीका इससे सुरक्षा मिलती है, इसलिए इससे क्या कहते हैं, triple vaccine के नाम से भी जाने जाते हैं। तो आपसे पूछते हैं कि triple vaccine कौन है, तो डीपीटी है। अब ये जो तीनों रोग हैं ये जीवाणु जनित हैं। ठीक है, तो जो डिप्थीरिया रोग है इसका क्या कारक है, कौन से जीवाणु से होता है या बैक्टीरिया से होता है? तो ये जो है, तो ये है कौन से, कोरिनी बैक्टीरिया डिप्थीरिया से होता है। पर्टुसिस किससे होता है, बॉर्डेटेला पर्टुसिस से होता है। और टिटनेस किससे होता है, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी से होता है। तो ये रोगों के कारक हो जाते हैं। इनसे, इन रोगों के बचने के लिए हम डीपीटी का टीका लगवाते हैं। डीपीटी का टीका कब लगवाते हैं, बच्चों को कब लगता है? तो डीपीटी का जो वैक्सीन है या टीका है वो छः सप्ताह, ठीक है, से शुरू हो जाता है। बच्चा जन्म लेता है तो उसके छः सप्ताह से शुरू हो जाता है और इसकी तीन प्राथमिक खुराकें दी जाती हैं। जो प्रथम खुराक है जो कितने छः सप्ताह का हो जाता है तब से चालू हो जाती है और चार चार सप्ताह के अंतराल पर।